Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम बात करने वाले हैं acrylic wall putty के बारे में कि हमें क्राफ्ट में क्यों यूज़ करनी चाहिए और ये क्यों ज़रूरी होता है हमारे क्राफ्ट के लिए और इसको किस तरीके से यूज़ करना चाहिए। तो इसी वीडियो में आज आपको ये बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि जो आपने कुछ फॉरेन कंट्री की वीडियोज़ देखी होंगी यूट्यूब में, जो क्राफ्ट में यूज़ करते हैं, कुछ Cardboard देखिए, कुछ इस तरीके का Cardboard होता है, तो उसमें वो टेक्सचर देते हैं, वहाँ पे जो नाम शो करते हैं spakling paste के नाम से, तो कुछ लोग कंफ्यूज रहते हैं कि spakling paste क्या है, ये फॉरेन कंट्री में ही मिलता है, इंडिया में नहीं मिलता। तो spakling paste जो होता है वो आपको सिर्फ फॉरेन कंट्री में ही मिलेगा, लेकिन इंडिया में जो जिस नाम से आता है वो acrylic wall putty के नाम से होता है, जो हम अपने क्राफ्ट में यूज़ करते हैं। तो आप spakling paste के नाम से सर्च ना करें, इंडिया में आपको देखना होगा acrylic wall putty. और आपको wall putty से पता चली गया होगा कि ये वॉल में यूज़ होता है, और कुछ कारपेंटर अपने वुड में भी यूज़ करते हैं। जैसे देखिए इंटीरियर के कुछ वुड होते हैं, उसमें भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ आप इसमें क्राफ्ट में भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो एशियन पेंट का wall putty कुछ वन किलो के पैक में ये बॉक्स आता है, जिसकी एमआरपी आ जाती है एटी थ्री रुपीज़। ये आपको लोकल मार्केट में सेवेंटी रुपीज़ तक आपको मिल जाएगा। वन के जी इसका ये बॉक्स है, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं अपने क्राफ्ट के लिए। मैं इसको आपको दिखा देता हूँ ओपन करके। कुछ इस तरीके से आपको ओपन करना पड़ेगा क्योंकि काफ़ी टाइटली ये पैक्ड होते हैं, तो इस तरीके से आपको ओपन करना होगा। मैं इसे हमेशा क्राफ्ट में ही यूज़ करता हूँ, तो स्पेशल मैंने ये वीडियो बनाई है ताकि आप भी इसके बारे में अच्छे से जान लें कि ये क्या मटेरियल है और इसको कैसे यूज़ किया जाता है। तो देखिए कुछ इस तरीके का आता है, काफ़ी थिक होता है ये। देखिए जो आप देखते हैं putty जो आती है पीओपी plaster of paris के नाम से, एक किलो का जो पैकेट आता है थर्टी फाइव फोर्टी रुपीज़ का, जिसमें हम वाटर मिक्स करते हैं, फिर उसको थोड़ा सा इतना थिक बना के उसको अप्लाई करते हैं। वैसे ही ये भी चीज़ है, इसमें भी वाटर मिक्स है। और एक बात और, ये wall putty जो है acrylic wall putty, ये भी पानी से ही बनाई गई है, इसमें पहले से ही वाटर इसमें मिक्स होता है। तो अगर आप चाहें तो अलग से भी वाटर में आप इसका यूज़ कर सकते हैं। जैसे हमें कहीं अप्लाई करना है तो आप चाहें तो इसको थोड़ा सा पतला करके भी इसको यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत ये गाढ़ा रहेगा। तो लेकिन अगर आपको कहीं ब्लेंड करना है तो उसके लिए आप इसमें वाटर मिक्स भी कर सकते हैं, और चाहें तो आप इसको डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। लेकिन जब भी आपको कोई वर्क हो तो आप इसको या तो कोई एक बाउल में या फिर कहीं एक आप इसको प्लेट में ले सकते हैं। उसके बाद इसको कैप इसकी बंद कर दीजिए, उसके बाद ही आप अगर यूज़ करते रहिए। अगर छोटा मोटा काम है आपका तो आप इस तरीके से ले सकते हैं। कहीं अगर आपका ज़्यादा वर्क है तो आप इसको ओपन मत रखिए, खुला मत रखिए, नहीं तो ये थोड़ा धीरे करके ड्राई होने लगेगा, उसके बाद ही आपको यूज़ करना चाहिए।
अब आपको उसको यूज़ कैसे करना है, जैसे कोई भी अगर आप क्राफ्ट वर्क कर रहे हैं, कहीं भी अगर आपको Cardboard है, कोई भी मटेरियल है, अगर आप उसको हार्ड सरफेस देना है या कहीं कुछ टेक्सचर बनाना है तो आप इस तरीके से उसको ले सकते हैं और देखिए उसकी सरफेस बिल्कुल प्लेन बना सकते हैं। अगर आपको सरफेस प्लेन बनानी है तो आप इसमें acrylic wall putty का यूज़ कर सकते हैं। कहीं आपको टेक्सचर देना हो तो आप इस तरीके से टेक्सचर दे सकते हैं, कुछ डिज़ाइन दे सकते हैं या वुड लुक दे सकते हैं। तो इस चीज़ों में ये वॉल acrylic wall putty काम आती है और उसी को आप इस तरीके से प्लेन सरफेस करके आप अप्लाई कर सकते हैं। इस तरीके से जैसे हमने लिया और इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जितनी थिक लेयर आपको चाहिए उतनी ही थिक आप लेयर लगा सकते हैं। और इसमें ये बात होती है जैसे हम डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं Cardboard में, ये ड्राई होने के बाद ये क्रैक नहीं होता है। जैसे आप plaster of paris POP use करते हैं तो वो कुछ टाइम में क्रैक हो जाती है, तो उसमें हमें फेविकॉल मिक्स करना पड़ता है ताकि क्रैक ना हो। लेकिन हम इसमें ये डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं Cardboard में, ना आपको फेविकॉल मिलाना है ना कुछ करना है। आप इस तरीके से इसको अप्लाई कर सकते हैं और जो भी आपको टेक्सचर देना है वो आप इसमें टेक्सचर दे सकते हैं। अगर आपके पास कोई स्टेंसिल है तो उसको भी आप इसमें फिल करके स्टेंसिल निकाल सकते हैं। जो कोई मोल्ड होता है उसमें आप इसको फिल कर सकते हैं। और इसे ड्राई होने के लिए कम से कम आप फोर से फाइव आवर्स तक इसको छोड़ दीजिए। उसके बाद इसमें आप कलर कर सकते हैं और इसमें लास्ट में वार्निश पॉलिश भी कर सकते हैं। तो आप इसमें इस तरीके से क्राफ्ट में इसको, इस मटेरियल को यूज़ कर सकते हैं। तो मेरी जितनी भी क्राफ्ट वीडियोस हैं मैं उसमें यही यूज़ करता हूँ। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आगे से आप भी यही मटेरियल यूज़ करिए और आपको ये लोकल मार्केट में मिल जाएगा आराम से, जिससे आपका क्राफ्ट वर्क और भी पहले से बेटर बन सके। इसलिए मैंने स्पेशली आज ये वीडियो बनाई है आपके लिए। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिए। Thank you for watching.